ये पाठ है दसवां, जिसका नाम है यद्भूत हितम तत्सत्यम। और इस पाठ में जो भी व्याकरण आई हुई है अभी हम उसके प्रश्न और उत्तर करने जा रहे हैं। कक्षा ग्यारहवीं की Sanskrit जो है वो आ, उसका दसवां पाठ है। इसमें जो व्याकरण है चलिए हम उसको पहले जान लेते हैं। पहला प्रश्न है, नीचे लिखे पदों का समुचित संधि पद और संधि विच्छेद लिखो। तो जैसे पहला शब्द है यहाँ पर ग्रामोपांते, तो ग्रामोपांते कैसे बना है? ग्राम और उपांते से, ये दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ ग्रामोपांते। ठीक है, तो यहाँ पर गुण संधि हुई है, आ और उ को मिलकर के ओ बना है, तो ग्रामो बन गया, ग्रामोपांते, ग्राम तन उपांते। उसी तरह से है पंक उद्धारः, तो यहाँ पर भी वैसे ही गुण संधि हुई है, तो यहाँ पर मिला देना इनको, तो क्या हो जाएगा? पंको पंकोद्धारः। ठीक है, अब है बहिरागत्य। बहिरागत्य में यहाँ पर हुई है बच्चों विसर्ग संधि, और विसर्ग संधि का ये उदाहरण है देखो, और ये हो जाएगा बहि धन आगत्य से बन जाएगा बहिरागत्य। ठीक है, अब है हमारे पास अस्मिन और अवसरे। अस्मिन और अवसरे, अस्मिन अवसरे, दो ना हो जाएंगे यहाँ पर अस्मिन, फिर उसके बाद हो जाएगा वा सा रा ए वसरे, है ना, इस तरह से अस्मिन वसरे ये बन जाएगा। वैसे यथेच्छम है, यथेच्छम किससे बनता है? यहाँ पर आ, यहाँ पर भी यथा और इच्छम से यथेच्छम बना है, मतलब गुण संधि हुई है, तो यथा और इच्छम दो शब्द हैं, इच्छम तो क्या बन गया? यथेच्छम। वैसे ये एकः महान, तो एकः महान में यहाँ पर विसर्गों का ऊ हो जाता है ना, तो बन जाता है एको महान। क्या बन जाता है? एको महान। विसर्ग संधि है तो बन जाएगा एको महान। वैसे ही मत्स्यान्वेषणम, मत्स्यान्वेषणम में इस तरह से हो जाएगा मत्स्यान्वेषणम, यहाँ पर दीर्घ संधि हो गई है, मत्स्या आधा ना वेशनम, आगे वैसा ही रहेगा जैसा लिखा हुआ है, मत्स्यान्वेषणम। वैसे ये बंद छेदम, बंद छेदम का बन जाता है बंद और उसके बाद धन छेदम, बंद छेदम से बन जाता है बंद छेदम। फिर है प्रातःगत्य, तो यहाँ पर बन जाएगा बच्चों प्रा त रा, प्रातरा गत्य, प्रातरागत्य बन जाएगा। वैसे ये जले अस्मिन, तो जले अस्मिन में हो जाता है, अलग अलग शब्द हो जाता है, जले हो जाता है और अस्मिन हो जाता है। यहाँ हमने संधि और संधि विच्छेद वाला जो महत्वपूर्ण आपके पाठ के अंदर व्याकरण था, अनुप्रयुक्त व्याकरण था, वो हमने कर लिया। परीक्षा में इन्हीं में से ही कोई पूछा जाता है तो आप इसके अच्छे से अभ्यास करो। वैसे ये प्रश्न संख्या दो, इसमें हमें जैसे लिखा हुआ पहला शब्द आनीय, क्या लिखा है? आनीय। तो आनीय में कौन सा प्रकृति है, कौन सा प्रत्यय है, ये बताना है, ठीक है। आनीय कैसे बना है? तो आनीय बना हुआ है आनी और ल्यप से, ठीक है। आनी और ल्यप, इन तीन शब्दों से बना हुआ आनीय। नी धातु है और आ क्या है यहाँ पर उपसर्ग है। उसी तरह से इमे जनाः बुद्धणिच तव्यत, बुद्धणिच तव्यत से क्या बन जाता है? बोधयितव्यः। तो ये बन जाता है हमारा बोधयितव्यः, ठीक है। वैसे ही है पुष्करणी और तसिल। तसिल जब भी प्रत्यय लगता है बच्चों, उसके अंत में ताह जरूर होता है, ठीक है। ये तसिल प्रत्यय की एक निशानी है। तो बन जाएगा पुष्करी णीतः, पुष्करिणीतः बन जाएगा। अब है प्रश्न इसमें चार, यहाँ प्रदूषितम है, प्रदूषितम में प्रादुष और ता प्रत्यय हो जाएगा, है ना, ये होगा प्रादुष और ता, प्रादुष और ता से बन गया प्रदूषितम। वैसे ही कथम च इमे व्रीणिच अनियर, व्रीणिच अनियर से बन जाता है वारणीयः, क्या बन जाता है? वारणीयः। वैसे ही है प्रतारितवान, प्रतारितवान जो है वो बन जाता है बच्चों, वान किस प्रत्यय में लगता है हमें पता ही है, किस प्रत्यय में लगता है? तवतु प्रत्यय में लगता है। किस में लगता है? तवतु। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? आ, इसका उत्तर हो जाएगा प्रात्री और तवतु, इससे बन गया प्रा प्रा प्रतारितवान। अब बढ़ते हैं आगे। अब आगे है हमारे पास बच्चों द्रि और त्वा, द्रियत्वा से बन जाएगा धृत्वा, क्या बन जाएगा? धृत्वा। वैसे ही शिक्षणिच और तव्यत, शिक्षणिच और तव्यत से बन जाएगा शिक्षयितव्याः, तो शिक्षयितव्याः बन जाएगा इससे। तो अब है दृष्टवा, दृष्टवा में दृश और त्वा धातु हो जाएगा, त्वा कोई धातु नहीं होता, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, दृश और त्वा से बनता है दृष्टवा। और हमारे पास है अंत में उक्तवान। उक्तवान में देखो ये बहुत खास है, इसमें आप कंफ्यूज हो सकते हैं, उक्त उक्त तवतु तो सही उत्तर है वो है वच और तवतु। कंफ्यूज हो सकते हैं इसलिए मैं ये कह रहा था, क्योंकि देखने में सब उत्तर एक जैसे लग रहे हैं हमें। अब है प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या तीन में लिखा है कि समुचित शब्द रूप चिन्ह चुनना है आपने। जो हमने कहानी पढ़ी है उसमें ये शब्द लिखे ही हुए हैं। इतना ध्यान से हम अगर पढ़ें तो उत्तर निकाल लेंगे, अगर अच्छे ध्यान से पढ़ेंगे। अगर ध्यान से ना भी पढ़ें तो हमें थोड़ा सा पता होना चाहिए कि इन तीनों ऑप्शन में से कौन सा सही ऑप्शन है जो यहाँ पर फिट बैठता है व्याकरण के नियम के अनुसार। तो जैसे लिखा है ग्रामोपांते पद्मिनी, तो पद्मिनी के साथ हो जाएगा नामनी। क्या हो जाएगा? नामनी। एका पुष्करिणी आसीत, ठीक है, पद्मिनी नाम की एक पुष एका पुष्करिणी थी। अब है आगे, तत्र ग्रामस्य डैश स्नानं कुर्वन्ति, क्योंकि कुर्वन्ति है तो जो भी आएगा बहुवचनी आएगा, तो जना स्नानं कुर्वन्ति। वैसे ये पुष्करिणीं परितः नाना डैश सन्ति, तो पुष्करिणी के चारों ओर नाना प्रकार के डैश हैं। क्या हैं, क्या हो सकते हैं डैश, क्योंकि यहाँ संति है तो संति के साथ क्या आ जाएगा? वृक्षा आ जाएगा। वृक्षा भी बहुवचन है और संति भी बहुवचन है। वैसे लिखा है मुनि चिंतामग्नः केन, चिंतामग्नः केन प्रकारेण, ठीक है, जब भी प्रकारेण जैसा शब्द दिखे तो केना के बाद वही आएगा, केन प्रकारेण इमे जनाः बोधयितव्या। वैसे यह प्रतिदिनं जलम डैश भवति, प्रतिदिनं जलम, क्योंकि यहाँ जलम है तो इसके साथ क्या आएगा? प्रदूषितम आएगा। जैसा विशेष्य होगा वैसा ही विशेषण होगा, यहाँ प्रदूषण जो है विशेषण है। वैसे लिखा है बालकः डैश कंपते क्रंदति च, बालक जो है वो कांपते हैं और रोते हैं, तो इसके लिए क्या आएगा? भयेन, भयेन कंपते क्रंदते च, डर से। वैसे ही लिखा है अयमेव समुचितः, अयमेव समुचितः क्या आएगा? समयः, क्योंकि यहाँ समुचिता है इसलिए इसके साथ समयः आएगा। जैसा विशेषण है वैसा ही क्या आएगा? विशेष्य आएगा, तो समय विशेष्य है यहाँ पर। वैसे आठवें नंबर पे अस्मिन डैश ग्रामे जनाः अवश्यम शिक्षयितव्या, तो हमने पढ़ा था अस्मिन अवसरे, क्या पढ़ा था? अस्मिन अवसरे। तो वैसे ही है इमाम, इमाम के साथ क्या आ जाएगा बच्चों? पुष्करिणीम, क्या आ जाएगा? पुष्करिणीम। वैसे ही है बालकः डैश प्रसन्ना संजाता, बालकः डैश बालकः कृष्णः प्रसन्नः संजाता। अब बच्चों आ जाता है हमारे पास प्रश्न संख्या कौन सा? चार। तो प्रश्न संख्या चार में हमें जैसे अभी हमने बताया है शब्द रूप, अब बताना है हमें धातु रूप। जैसे यहाँ लिखा है पद्मिनी नामनी एका पुष्करिणी आसीत, एका है तो आसीत आएगा, बाकी वाले ये द्विवचन है ये बहुवचन है, तो एक के साथ एक वाली क्रिया ही आती है।
एक वचन के साथ एक वचन की क्रिया। तो लिखा तत्र ग्रामस्य जनाः वसनम, वहाँ गांव के लोग कपड़े क्या करते थे, धोते थे। क्योंकि यहाँ जना है तो बहुवचन में क्षालयंती आता है, ठीक है। तो वैसे ही है जनाः तस्या एव जलमानीय, लोग उसी का जल ला करके क्या करते थे, क्योंकि यहाँ पर बहुवचन है तो यहाँ पर भी पिबंती में, पिबंती में बहुवचन है, ठीक है। तो पिबंती बहुवचन है तो पिबंती लगेगा। वैसे यह प्रश्न संख्या चार, पुष्करिणीं परिता नाना वृक्षाः, पुष्करिणी के चारों तरफ अनेक प्रकार के वृक्ष सन्ति हैं, ठीक है, संति आएगा। वैसे ही तत्र एकः मुनि, क्योंकि एक मुनि है तो निवसति होगा, एकः मुनि निवसति। सा मुनि जनान वारं वारं, वह मुनि जो है लोगों को बार बार क्या करता था, उपदेश देता था, उपदिशति। तो क्योंकि सहा मुनि एक वचन है, जैसा करता होगा वैसी क्रिया होगी। वैसे लिखा है केचन जनाः एकम बालकम, कुछ लोग एक बच्चे को, एक बच्चे को क्या करते हैं, क्योंकि जनाः हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो ताड़यन्ति, मार रहे हैं, ठीक है। वैसे ही है बालिका भयेन कंपते क्रंदति, क्रंदति च, ठीक है, क्रंदति च। वैसे ही एषा सदैव मिथ्याभाषणं करोति, क्योंकि एषा है, एषा के साथ क्या आएगा, करोति आएगा। मुनि आश्रमं प्रति बालकम, मुनि आश्रम की ओर बालकों को, बालक को ले गया, आनीतवान, ये हो गया। अब है हमारा यहाँ है कि समुचित उपपद विभक्ति पद को लिखो। लिखा ग्रामोपांते पद्मिनी, पद्मिनी, यहाँ देखो नाम लिखा हुआ है तो उपपद विभक्ति में आपको नाम की जगह पे क्या लिखना पड़ेगा, नामनी लिखना पड़ेगा, क्योंकि स्त्रीलिंग है तो स्त्रीलिंग के साथ नामनी आएगा, पद्मिनी है तो नामनी हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद है पुष्करिणी, क्योंकि यहाँ परिता है तो पुष्करिणी का द्विवचन बन जाएगा, बन जाएगा पुष्करिणीम, क्या बन जाएगा, पुष्करी नीम हो जाएगा, नाइम है ना, मा हलंत। इस तरह से ये हो गए हमारे व्याकरण से संबंधित प्रश्नोत्तर। अब दो तीन प्रश्न हैं जो पाठ से संबंध में भी आपको महत्वपूर्ण है। वो पहला प्रश्न जैसे ये है कि संदर्भ ग्रंथस्य, ये जो, उम, पाठ था है ना, इसका जो स-, ये पाठ कहाँ से लिया गया था, जिसको कहते हैं संदर्भ, तो उस संदर्भ ग्रंथ का नाम कथा संग्रह, लेखकस्य नाम केशव चंद्र दासः। तो उसी तरह से दो मिनट। इसके जो प्रश्न हैं वो कुछ इस तरह से हैं। प्रश्न दिखाता हूँ पहले आपको, फिर जाके ये उत्तर बताने लग गया था मैं। अभी ये है हमारे पास प्रश्न। लिखा है कि प्रत्येकम अंशम अंशस्य प्रदत्त भावार्थत्रयात् शुद्ध भावार्थम चित्वा लिखत, है ना। तो ये आ गया हमारे पास पहला प्रश्न, है ना। लेकिन इससे भी पहले है, जैसे ये लिखा है, एकदा मुनि, यहाँ से शुरू होता है, एकदा मुनि एकस्मिन् तटे कृष्णम दृष्ट्वा अकारितवान। ये पंक्ति आ गई बस आपको इतनी सी, है ना। और यहाँ ये पूछा कि इस पंक्ति के संदर्भ ग्रंथ का और लेखक का नाम क्या है, संदर्भ ग्रंथ का और लेखक का नाम क्या है, ये पूछा जाएगा, है ना। तो संदर्भ ग्रंथ क्या हो गया, अभी मैं आपको थोड़ी देर पहले बता रहा था। तो संदर्भ ग्रंथ कौन सा हो गया, कथा संग्रह। कौन सा हो गया, कथा संग्रह, ये हो गया हमारा संदर्भ ग्रंथ। और लेखक, लेखक का नाम क्या है, लेखक का नाम जैसा आपको पता ही है, आपने पढ़ा था कहानी में लिखा हुआ, केशव चंद्र दास। क्या है, केशव चंद्र, केशव चंद्र दास, ये लेखक का नाम है। तो दोनों चीज़ें आपको पता लगी। तो ऐसे पंक्ति पूछी जाएगी और उससे आपको ऐसे प्रश्न पूछा जाता है, तो अब इसके लिए तैयार रहना आपने। लिखा है, अरे सत्य कथनेन केवलम सत्यम न भवति, सत्य बोलने से केवल सत्य नहीं होता। यत् कल्याणकरम वचनम तदपि सत्यम इति, जो कल्याणकारी वचन होता है वो भी सत्य होता है। तो ये कौन, किसने कहा था ये, है ना। तो ये किसने कहा था, ये मुनि बालकम कृष्णम प्रति कथयति। मुनि बालकम, मुनि ने बालक, बालक कृष्ण के लिए बोला था, कृष्णम प्रति, ठीक है। ये कौन कहता है, ये मुनि कहता है। किसको कहता है, कृष्ण को कहता है। मुनि बालकम कृष्णम प्रति कथयति। वैसे ये प्रश्न संख्या दो, तो जिसमें है अधोलिखित पद्यस्य प्रदत्त भावार्थ मंजूषा प्रदत्त पदैः पूरयित्वा पुनः लिखत। नीचे लिखे पद्यों के जो भावार्थ हैं वो दिए हुए हैं और उनमें से जो आ, आ, सही है वो आपने क्या करना है, मंजूषा की सहायता से इस भावार्थ में भरना है, इसमें रिक्त स्थान में भरना है, ठीक है। यहाँ आपको क्या कर दिया गया है, एक श्लोक दिया है, सत्य से वचनम श्रेया सत्यादपि हितम भवेत् यद्भूत हितमत्यंत मत्यंतेतत् सत्यम मत मम, है ना। तो अब हमने क्या करना है, उसको यहाँ पर भरना है। तो यहाँ मंजूषा इसकी दी हुई है, ये मंजूषा हितकारी भवती कल्याणकरम प्राणिनाम, ये ध्यान से देखना। देखो मुझे भी अभी मंजूषा नहीं दिख रही थी, लेकिन ध्यान से इसको देख के भरना है, इसको पढ़ना है और मंजूषा को देखना है और मंजूषा को देखने के बाद यहाँ पर भरना है। तो जैसे लिखा है सत्य से कथनम, तो सत्य से कथनम क्या आएगा इसका, कल्याणकरम। क्या जाएगा, कल्याणकरम।
यहाँ है ना कल्याणकरम, हाँ कल्याणकरम ये आ जाएगा। फिर दूसरे नंबर पे क्या आ जाएगा? दूसरे नंबर पे आ जाएगा भवति, लाभः भवति, लाभः भवति। फिर उसके बाद यत् प्राणिनाम, जो प्राणियों, प्राणियों के, प्राणिनाम, प्राणिनाम जो प्राणियों के अत्यंतम हितकारी भवति, क्या आ जाएगा? हितकारी भवति। ये इसका हमने भावार्थ निकाल लिया। इसमें आ, अथवा देख करके भी इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। जैसे लिखा है प्रत्येक अंश के तीन जो है वो क्या दिए गए हैं, भावार्थ दिए गए हैं, शुद्ध भावार्थ चुन के लिखना है। जैसे प्रदूषितम जलम पीत्वा जनाः अपि रुग्णाः भवन्ति, ठीक है, तो इसका हो जाएगा दूषितम जलम पीत्वा जनाः स्वस्था भवन्ति। रुग्णा का अर्थ अस्वस्थ ही होता है, क्योंकि यहाँ दूषितम है, यहाँ स्वच्छ जल तो पी करके लोग अस्वस्थ होते ही हैं, लेकिन हमें आ, इसका जो मिलता जुलता वही बताना है। वैसे लिखा है बालका कृष्णा प्रसन्ना संजाता, बालक कृष्ण जो है वो खुश हुआ, तो कृष्ण नाम बाला मुद्रिता जाता, कृष्ण नाम बालका मुदितम जाता, ये आ जाएगा। वैसे यह प्रश्न संख्या तीन, यहाँ पर अपने का स्तंभ से खा स्तंभ को मिलाना है। तो मेलनम कृत्वा वाक्यानि पुनः लिखत, मेलन करके वाक्य लिखने। तो जैसे पहले के साथ जो है वो आ जाएगा घ, पुष्करण्याम एको महान मत्स्यो दृष्टा, ठीक है। वैसे निर्मलम जलम दृष्ट्वा सर्वे प्रसन्ना अभवन, दो के साथ जी हो जाएगा, एक के साथ ही हो जाएगा। लिखा श्वः प्रभाते बंध छेदम कृत्वा पुष्करिणीं प्रविष्टा, वैसे ही है अंततः सर्वे मिलित्वा जलम निष्कासयत। तो ये हमने चारों के चारों क्या कर लिए, मिला लिए। अब बढ़ते हैं बच्चों आगे, और ये अंतिम प्रश्न रहेगा हमारा इस पाठ का। अधोलिखित वाक्येषु रेखांकित पदानां प्रसंगानुसारं सार्थकम अर्थम लिखत, सार्थक अर्थ लिखना है। जैसे मिथ्याभाषणम को क्या कहते हैं, इसको अनृतम कहते हैं। सही अगर इसका कोई दूसरा अर्थ निकाला जाए तो वो हो जाता है अनृतम, क्या हो जाएगा, अनृतम। वैसे ही श्वः को क्या कहते हैं, श्वः मतलब टुमारो, जिसको अग्रिम दिनम भी कहते हैं, अगले दिन, अग्रिम दिनम, ठीक है। वैसे ही है नेत्रयोः, नेत्रयोः मतलब अक्षणोः, ठीक है, अक्षणोः, ठीक है। उसके बाद है छेदनम, छेदनम का अर्थ हो जाएगा कर्तनम, कर्तनम। तो बच्चों ये सारे हो गए हमारे आ, इसके महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। इस पाठ को हमने पढ़ा भी है, उसकी वीडियो भी आप देख लीजिए, प्रश्नोत्तरों की वीडियो आपने ज़रूर देख ली होगी। ये दसवां पाठ था हमारा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, मतलब इसके बाद वाले पार्ट की वीडियो में, उसको आप ज़रूर देखिएगा। व्याकरण की वीडियोस भी मैं जल्दी से बना रहा हूँ आपके लिए, आप उनको भी अच्छे से देख लेंगे। कुछ बनाई भी हैं, उनको भी आप अच्छे से देख लो, तो आपकी 11वीं क्लास का लगभग सिलेबस जो है वो पूर्ण हो चुका है। ठीक है बच्चों, मिलते हैं।